नमस्ते, लतास किचिन में मैं लता जैन आपका स्वागत करती हूँ, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो बहुत ही टेस्टी है, और वो रेसिपी है अचारी अलू, अचारी अलू बनाना बहुत ही आसान है, इसके लिए बस कुछ मसालों का स जरूरी है, आएए देखते हैं कैसे बनाएंगे हम अचारी अलू, मेरी नई रेसिपीज पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन दबाईए, अचारी अलू बनाने के लिए मैंने 5 हाव गोईल अलू लिये हैं, आलू को मैंने पहले धोकर में एक विसिल आने तक पकाया है और उसके बाद उनको छील लिया है, अब इन आलू को मोटे मोटे टुकड़ों में काट लेंगे, ऐसे ही हम सारे आलू काट लेंगे, अचारी अलू बनाने में सबसे इंपोर्टेंट है अचारी मसाला, तो इसके लिए हम अचारी मसाला तैयार करेंगे, अचारी मसाला तैयार करने के लिए मैंने लिया है 1 टेबिली स्पून कलोंजी, 1 टेबिली स्पून मेथी दाना, 1 टेबिली स्पून जीरा, वन टेबिली स्पून राई और वन टेबिली स्पून सौंग सबसे पहले इन पांचों मसालों को हम हलकी आज पर हलका हलका भून लेंगे और भूनने के बार ठंडा करने के बार हम इसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे तो यह मैंने मसाला पहले से पीस कर तयार करा था और इसमें से मैंने वन टेबिली स्पून यह मसाला लिया है अब एक बड़ा बाउल लेंगे और बड़े बाउल में वन टेबिली स्पून अचारी मसाला डाल देंगे 1-2 टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च 1-4 टी स्पून हल्दी पाउडर 1-2 टी स्पून के करीब इसमें सॉल्ट एड़ कर देंगे इसमें 2 टेबल स्पून इमली का गुदा एड़ करेंगे इमली को पहले भिगोकर उसके पल्प को छाल लिया है इसमें हम एड़ कर देंगे इसको मिक्स करेंगे इसमें हाफ कप के लगभर पानी आड़ करेंगे मसाले में से बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इस मसाले को हम एक साइड ड़ब देंगे अब एक नॉन इस्टिक पैन लेंगे पैन में तीन टेबिल स्पून ओइल डालेंगे गैस ओं करेंगे ओइल गरम हो चुका है गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे और ओइल में ये आलप के पीसिस डाल देंगे गैस थोड़ी बढ़ा देंगे और आलू को दीरे दीरे पलट देंगे आलू को एक बार और पलता है आलू का कलर चेंज होने लगा है अब इसके उपर हम आप टी स्पूल सॉल्ट स्पिंकल कर देंगे सॉल्ट की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज्यादा की जा सकती है इनको बीग बीच में उलटते पलटते रहेंगे आलू बहुत अच्छे गॉल्डन ब्राउन कलर के हो गए हैं इनको हम किनारों पर कर देंगे गैस की फ्लेम लो कर देंगे इसमें हम वन पिंच पाउडर डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा और दो हरी मिर्च लंबाई में कटी हुई डाल देंगे मेरे बड़े आलू यह है इसकी जगे बेवी पोटेटो से भी यह रेसिपी तयार की रह सकती है अब हमने जो मसाला तयार किया था इसका गोल हम इसमें एड कर देंगे इसको मिक्स कर देंगे अब हम पैन का धकन धक देंगे और दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही पकता रहने देंगे दो मिनट हो चुके हैं अब हम अपनी सब्जी को चेक करते हैं वाव गैस ऑफ कर देते हैं इतनी बढ़िया सब्जी बनी है और सब्जी में से बहुत अच्छी मेहक आ रही है इस सब्जी को हम पूरी पराठा नान चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और आजकल अच्छे रेस्टोरेंट में ये छोले भटूरों के साथ भी सर्व की जाती है आप भी इस रेसिपी को जबूर ट्राइब कीजिए और अचारी आलू देखने के लिए आपका धन्या कीता कर दो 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 कर दो